हमारा चौथा गोल्डन रूल सुनहरा रूल है संगबाद और आज संग का डेवी है सन्निपाद बाहुल का डेवी है जब हमारा संग साथ दिन में एक वार बैठा करता था बहुत पुराने समय से बुद्ध से भी पहले साथ साथ सन्निकट बैठते थे सन्निकट बहुल माने अधिकतर लोग सन्निकट मतलब पास पास और सन्निपात साथ साथ बैठने की काम या साथ साथ बैठने का चरिया तो सन्निपात बाहुल हपते में एक वार, साथ दिर में एक वार, सत्ता हमें एक वार, सत्ता हमें एक वार होता था सारे जितने भी लोग थे वो सब बैठा करते थे क्योंकि गाओं पास-पास दूर-दूर होते थे आने जाने का साधन नहीं इसलिए बहुत सारे संभी पात बहुल होते थे कोई एक नहीं होता था अलग-अलग जगे इसी प्रिकरिया को बाद में क्योंकि बुद्ध से जब धम गया और इसा मसी ने सीखा लेह के अंदर जैसा कि नेट पे उपलब्ध है और जो रसिया के एक पत्रकार है उन्होंने खोजकीर बताया तो जो इसाई मत में गए लोग उन्होंने वहाँ संडे को अपना एक सापताहिक दिन रखा और पहले से एक दिन चला था जो सापताहिक बाद में मुहमद साब ने भी उसको फ्राइड़ी करके रखा सभी लोगों में सन्नी पात बाहुल होता है और सन्नी पात बाहुल का दिन होता है पूरी दुनिया में एक दिन जरूर होता है लगवक सत्ता में होता है तो संग बैठता है आने वाले जो समय है उसकी चर्चा करता है जो समय चला गया है उसके बारे में आकलन करता है और जो प्रजेंट में चल रहा है उसके बारे में निर्णे करता है ये संगों की खास बात ह तो संग बाद अगर हम देखें क्योंकि ये समणों का संग है समण संग है और समण संग बाद तो अगर समण संग है तो यहां संग बाद ही हो सकता है संग बाद के लावा कोई और बाद रही हो सकता वाद का मतलब होता है जैसे हम ये कहते हैं कि फलाने किसी चीज की बाचित करना, उसके बारे में जानकारी हासिल करना, उसके बारे में चर्चा करना, इसको वाद बोलते हैं पाली के अंदर और इंगलिस में इसको बोलते हैं लॉजी, जैसे आइडियलॉजी है, चाहे वो अंधा वाद हो, चाहे वो जिन्दा वाद हो, चाहे वो मुर्दा वाद हो, चाहे वो किसान वाद हो, चाहे खेत वाद हो, चाहे संग वाद हो, चाहे संग्ठन वाद हो, चाहे मनु वाद हो, चाहे अंबिटकर वाद हो, इसका मतलब उससे सम्मंदित चीजें, उससे संबंदित बाते हैं उसकी चर्चा और वो क्या है क्या नहीं है इसके उपर सारी बाते हैं वो वाद में आते हैं तो हम यहां जो जिक्र करते हैं और जो हमारा नियम है वो है संग बात का यानि कि हम संग के उपर ही बात करेंगे संग के उपर ही चर्चा हैं कैसे संग पुरी दुनिया में फैलते हैं कितने तरह के संग होते हैं बिना संग वाले लोग कौन कौन से होते हैं संगों के नियम क्या है और जो संग में नहीं है लोग उनके नियम क्या है संग से फाइदे क्या है संग से नुकसान है यह क्योंकि इतना प्ला सब्जेक्ट है कि पूरी दुनिया इस पर चलती है चाहें संयुक्त राज संग हो चाहें अमरीका का जूनाटे इस्टेट्स हो यानि संयुक्त राज अमरीका संग हो चाहें भात गर्राज्य संग हो चाहें जो देश हैं पूरे जो इसको यून बोल बने हुए हैं या जो अलग-अलग लोगों ने United Union करके बनाई हुई हैं उनके संग हैं तो संग बहुत है और परिवार भी संग में चलता है संग के रुप में एकाई होता है भारत में एक संग है जो आज के समय राज भी करता है तो संग जो पूरा अगर आप देखेंगे इस्ट्रेक्चर तो संग के संग में अगर हम अपने हिसाब से देखें क्योंकि ब्यापारिक संग है या राजनितिक संग है या देशों के संग है उनसे हमें अभी इतना ज्यादा लेना देना है नहीं पर हरत में जो हमारा सबसे प्राचिनतर संग है पूरी दुनिया में सबसे पहला जो संग है जो भारत के लोगों का समलों का संग है जो मनुस्या का संग है उस संग के जो नियम है वो सारे नियम प्रकर्टिक वेस है पक्ति वेस है नेचर वेस है यानि कि संगों के नियम बनाए नहीं गए प्रकर् ये तै किया अकर साथ रहेंगे तो ही जीएंगे. उनके पास ना कोई किताब थी, ना कोई नियम थे, ना कुछ पता था, एक सहज ग्ञान था, एक प्राकर्थिक ग्ञान था, एक नैयच्रल ग्ञान था. इखटanız dal हैंगे तो जिंदा रहेंगे. इकट्ञा रहेंगे तो खाना लेलेंगे. इकट्ञा इसलिए अगर कोई व्यक्ति दावा करता है कि संग का वचार उसका है तो वो दावा दे सकता है क्योंकि वो भी संग का हिस्सा है वो भी प्रक्रति का हिस्सा है पर व्यक्ति आधारित यह नहीं है यह प्रक्रति आधारित है इसलिए बुद्ध ने जो अपने भिक्कु संग ब बोला करते थे समढ़ कि हम सारी लोग हैं और हमारा संग इसलिए समढ़ संग पर उस समय खाली संग बोला करते थे क्योंकि और कोई था नहीं समढ़ों के लावा तो वो जो समढ़ संग है उसकी मेंबर्सिप लिए उसके नियम थे और उसके नियमों पर आधरी चलके समढ़ सं तो उन्होंने टीचरस का एक संग बनाया जिसको भिक्व संग बोलते हैं फिर टीचरस का बनाया याने कि भिकुड़ियों का एक जो नंद थी उनका संग बनाया और उसके नियम उसी हिसाब से डवलव होते गए दुनिया में बहुत सारे रिलिजन बने बाद में उनकी भी नियम कुछ यहां से लिए कुछ वहां से बनाएं तो बेसिकली संग बहुत बड़ी चीज है और संग के अलावा जो असंग है वो बहुत बड़ी चीज है पर हम यहां जो बात कर रहे हैं और जो बात करनी है वो बात करनी है भारत के सिनरियों में और जो हम लोग समण लोग है उनके लिए, क्योंकि जो समड़ लोग हैं, बेसिकल उनकी प्रॉपटी रही, उनका ये संग रहा, पर उनी का सबसे ज़्यादा सत्यानास हो गया, क्यों हो गया, क्या कारण रहे, बहुत साधरन से हैं, जो लोग संग में रहते हैं, उनका कभी कोई नुफसान नहीं होता, और जो लोग संग से तूट जाते हैं, वो मारे जाते हैं, बिखर जाते हैं, गुलाम बन जाते हैं, उनकी सब चीजहें चली जाती ही, ये प्रकृटी का नियम है और वही नियम संग का भी है, संगों में आज के समय भारत में हमारे खास्तोर से जितने भी लोग हैं जो समण हैं वो अपनी पुराचीन संगों की प्रॉपरटी को भूल गए और उन्होंने जो नुफसान दायक चीज था जो सिस्टम था उसको एडॉप्ट कर लिए काम तो उन्होंने एकटा होने का किया पर एकटा होने का काम उन्होंने मनुस्मर्ति आधारित सिध्धान्थ पर किया दो आइडॉलोजी चलती है एक संग की भारतिया ओरिजिनल आइडॉलोजी चलती है और एक यरुसलम की आइडॉलोजी चलती है जो किसी व्यक्ति आधारि structure adopt किया जो व्यक्ति आधारित होता है जो पैसा आधारित होता है वो धाचा रोने adopt किया वहाँ से गर्बल हो गई कैसे गर्बल हो गई हमारा जो पुराना सिस्टम था उस सिस्टम में सुरू से लेके आखिर तक कहीं भी नेततों के नाम पर व्यक्ति नहीं होता यानि हमारे पुराचीन सिस्टम से लेके अब तक में और नाहीं उसका नाम होता है और नाहीं उसका परिवार बाद चलता है पर जो मनुस्मर्ति आधारित है या जो यरुसलम से आया हुआ है जो बाहर का सिध्धान्त है उसके अंदर एक ही व्यक्ति चलता है उसका परिवार चलता है और उसकी मानेता अंधी होती है उसको लोग नहीं चुनते लोगों से चुनने का कोई मत्तब नहीं है बस वो एक व्यक्ति होता है उसी का परिवार चलता है और उसी में से व्यक्ति आते रहते हैं, वहां व्यक्ति का नेतत होता है, संग के अंदर संग का नेतत होता है, वहां व्यक्ति फैसले करता है, यहां संग फैसले करता है, वहां व्यक्ति अकेला काम करवाने वाला होता है, यहां सारे मिलके अपनी भी को लाव होता है जो संग के सदस्य होते हैं संग के मेंबर होते हैं परिवार से जुड़े होते हैं संग परिवार से सारे सारे अटेच होते हैं उनको लाव लाव होता है इसलिए जो संग वाद की परणाली है वो भारत की परणाली है और वो सब के लिए थी आपको भारत की पूरी हिष्ट्री में नायक नहीं मिलेगा, नायक बाद नहीं मिलेगा किसी संग में, बुद्ध के संग को भी आप लेंगे तो वहां नायक नहीं है, उनके बाद भी नायक नहीं है और उससे पहले किसी नायक का नाम नहीं मिलता, यानि व्यक्ति का नाम नहीं मिलता, ये सार सभावाशाव, अंवेटकरने संविधान में उडाला है। वहाँ जो fundamental rights हैं वही rights है जो हमारे पहले समणों संग में थे वही rights है जो बुद्ध ने अपने समण संग में लागू किये और वही fundamental rights है जो बावसाब ने समविधान में दिये पर सम्विधान में जो हैं वो सम्णों और वम्णों के लिए है और जो भिक्कू संग में है वो खाली भिक्कों के लिए और भिक्कूनियों के लिए है पर जो सम्ण संग के राइट्स है वो सारी सम्णों के लिए है और जो वम्णों ने संग बनाया है वो अपने हिसाब से चल होती है वैसे ही पुराने समर्ड सिस्टम के अंदर जितनी पूंजी होती थी जो भी खेद खलियां जंगल होते थे उन पर सब का अधिकार होता था कोई भी जाए जंगल में कोई भी काम करें कोई बाउंडर नहीं कोई रोक नहीं टोक नहीं जिसको जितना काम करना उतना करें जितने जानवर वो ला सकता है लाए, जितने जानवर बांद सकता है बांदे, जितने जानवर वो पकड़ सकता है पकड़े, और जितना वो पत्थर अटा के खेत त्यार कर सकता है, खेत त्यार करे, सारी छूट होती थी, कोई किसी की बाउंडरी या कोई किसी की कहीं कोई ऐस सम्विधान में दिया भारत के हर नागरिक के राइट्स बरावत हर व्यक्ति जो भारत का नागरिक है वो राष्टपती बन सकता है वो प्रिधान बन सकता है बेसक वो पड़ा लिखा है या नहीं है बेसक वो गरीब है बेसक वो अमीर है बेसक वो दूला है बेसक वो लंगड सकता है देश के किसी भी इंस्ट्रिटूट में जा सकता है देश की कोई भी सेवा जो सरकारी सेवा है उसको ले दिये सकता है यहां तक की जो प्राइविट प्राइविट जो लोग थे उन पे भी सरकार का अधिकार है उन पे भी संग का अधिकार है संग जब चाहे जिसकी प् सब्सक्राइब था प्राकर्तिक रूप से आता है जो चीज़ें खराब करता है वो कैसे कैसे करता है जैसे समर्संग बिल्कुल ठीक चलता था पर भिकू संग में भिकू संग को तोड़ने की कैवर कोशिस हुई और उसमें कैई सारे लोग ऐसे आए जो विक्तिवादी थे कैई सारे लोग ऐसे आए जिनकी खुद की इक्छाय थी कैई सारे ऐसे लोग आए जो खुद पढ़ाना चाहते थे कैई सारे ऐसे लोग आए जो पूरे पड़े नहीं पूरे त्यार हुए नहीं पर उनकी चलनी चाहिए, कई सारे ऐसे लोग आए, खुद जो बुद्ध है, उनके भाई देवदत के उन्होंने कुछ नियम ऐसे बता दिये, जो ऐसे हैस्ते ऐप्रकर्टिक थे, जो उन्होंने सिर्फ इसलिए नियम बनाए, कि इसमें से कुछ भिकू उन्हों नियमों को दे हैं, इनसे क्या होने वाला है, पर बुद्ध ने सुईकार नहीं किया, पाच सो नए सामने नियरों को देवदत तोड़के ले गए, पर बाद में जो भिकू भेजे ट्रेंड वो आगे लोड़के, उनको समझ आ गया, वहां तोड़ने कोशिस होई, पर संग तूटके संग नहीं जाता कहीं, संग में से कुछ लोग तूटते हैं, चले जाते हैं, फिर आ जाते हैं, और आ जाते हैं, पर संग नहीं तूटता, पर जो संग्ठन होते हैं, वो अगर तूटते हैं, तो परमानेंट फिर दो संग्ठन बन जाते हैं, चार बन जाते हैं, आठ बन जाते है 16, 32, 64, 128, 256, 52 बन जाते हैं 29 लाख बन गए पर संग मैंसे अगर कुछ लोग जाते हैं तो संग वहीं रहता है संग कहीं नहीं जाता इसलिए भारत गर्राज्य का जो समिधान है उसमें से अगर कुछ MP संपी भग जाएं कुछ MLS मले भग जाएं कुछ मंत्री इस्तिफा दे दे कोई प्रिधान मंत्री इस्तिफा दे दे या कोई अपनी नौकरी में से छोड़के चला जाए तो भारत गर्राज्य संग का सिस्टम नहीं हिलता क्योंकि वो व्यक्ति आधारित नहीं और देश भी नहीं कि हिलता वो तूटता नहीं क्योंकि वो भारत गर्राज्य संग है औ पर वो सम्मिधान मी वहीं रहता है, देश मी वहीं रहता है, और सिस्टम वहीं काम करता रहता है, सरकारें कहीं नहीं जाती, जो जाता है, वो व्यक्ति जाता है, ये सिस्टम सारे के सारे सिस्टम संगवाद पर आधरित है, इसलिए सक्सेस्पुल हैं, इसलिए चलते हैं, क्य कि सब की मानिता परावर है, पर अगर कोई व्यक्ती इस सिस्टम को छेत करना चाहे, भेट करना चाहे, तो संगवाद के जो नियम है उनको उल्टेगा और उसको व्यक्ती बात आधर लेकर आएगा, वो क्या करेगा, समर्ण में आएगा समर्संग में आर्थिक एजंडे लगाएगा ताकि उसको फायदा हो जबकि समर्संग आर्थिक एजंडे नहीं लगाता कोशिस करेगा यहां के लोगों को बहलाने की फुसलाने की यहां कोशिस करेगा कि fundamental जो rights हैं लोगों के संग के अंदर वो deflected हो जाएं बोलने की आजादी चली जाए कपले पेने की आजादी चली जाए खाने पीने की आजादी चली जाए रंग रोगन पर जगड़ा हो जाए छेतर जगड़ पर हो जाए या representation पर हो जाए बहुत सारी बातें वो करेगा पर वो समझ नहीं पाएगा कि संग का कहीं कोई नुपसान नहीं होता जैसे भारत का सम्मिधान हर एक व्यक्ति को पूरे right देता है और यह पिड़नाली वहीं से चलती है संगबाद की वैसे ही समझ संग के अंदर भी यह right है सब का कि हर एक व्यक्ति यहां संगबाद के अधार पे उसकी पूरी आजादी और पूरा उसका जो जीमन जीने का तरीका है वो आजाद होता है उसमें संग दखल नहीं देते संग सांगिक जो रचना होती है जो संगिक नियम होते हैं जो संग के नियम होते हैं उनमें दखल देता है किसी के मत मतांतर में किसी के वहवार में किसी के रहन सेन में संग दखल नहीं देते इसलिए पुराने समय में जितने भी लोग संग में रह जाते थे उनका कोई ऐसा नियम नहीं है कि वो ये खाएंगे वो ये पिएंगे ये बैठेंगे ये रोएंगे ये इससे जाएंगे उनको सामुई के रूप से आना है और सामी की रूप से काम करना है ये उनका काम होता था किसी की individual property में जाके या individual किसी के behavior में जाके दखल देना देश के कानून में भी नहीं है समडों के कानून में भी नहीं है और गुद्ध के कानून में भी नहीं है तो यहां जो लोगों ने संग्ठन मराए और जो संग्ठन की practice करी वो हमको परिशान करती है कैसे परिशान करती है लोगों ने यरुसलम से मनुबास से आधारित जो संग्ठनों की रचना की उसमें व्यक्ति प्रधान मना दिया उस व्यक्ति ने अपना परिवार उसमें सामिल कर दिया वो परिवार उसके अंदर रहता है वो व्यक्ति मरता है तो अपने परिवार को वारिस बना जाता है या व्यक्ति जीवन मर हटता नहीं वो उसका संस्तापक अध्यक्ष बन के रहता है उसका पैसा फूब जम के पैसा लें देता है और उसका खुद इस्तमाल करता है जबकि संगों के अंदर पैसा एक खटा नहीं हो सकता, पहले कभी खटा नहीं हुआ, जो समण संग है उसमें कभी खटा नहीं हुआ, जो भिक्वों का संग है उसमें कभी खटा नहीं हुआ, और देश के अंदर भी ऐसा टारगेट नहीं होता, कि देश का काम यानि भात गर र चीवर और जो पात्र या जो खाना देते थे, हैंड टो हैंड विक्कों को चला जाता था, या इस्टोर में रखा हुआ जब जिसको पढ़े ले पर भंडारा नहीं होता था, भंडार नहीं लगाते थे, हमारे पास में दस्यार चीवर हो गए, हमारे पास में दस्यार बोरी ख कर लिए हों कि यह संग जमा करके रखेगा वस जो भात भरना है हाथ क्यात लाए जिसको जरुत हो अपने अपने यहां से थोड़ा थोड़ा लाते थे और उसका काम हो जाता था उसको भात बना वह देते पर भूग कोई नहीं मरता था वही नियम यहां अपना खाना लाने का ह खाना एकटा करने का नहीं है अपना खाना लाते हैं खाते हैं और चले जाते हैं अपने पैसे से आते हैं पैसा खर्च करते हैं चले जाते हैं शेरिंग गाड़ी करके आते हैं गाड़ी में रहते हैं बैठते हैं खर्चा देते हैं अपना अपना चले जाते हैं पर एकटा नहीं करते इखटा करने की प्रंपरा नहीं कहीं भी संगति लगे जो खचा होता अपना अपना देते हैं और चले जाते हैं यही देश का नियम यही भिक्कू का नियम यही स्रमण संग का प्राना नियम और यही आज का नियम सारे नियम लाइन मिला के सारे के सारे मिलते हैं प नेता उसको माने या ना माने नेता की वाजी, क्योंकि नेता ये कहता है कि आपने मुझे नहीं बनाया, मैंने आपको बनाया है, मैंने आपकी परची काटी है, आपने नहीं बनाया संग्ठन, जितने भी संग्ठन बनते हैं, वो लोगों की मर्जी से नहीं बनते, यानि वो सं संग नहीं बनाता, संग जब भी बनाता है, खटा होके वो संग ही बनता है, संग जितने भी बने वो लोगों ने बनाए, किसी एक व्यक्ति ने या परिवार ने या दोचा लोगों ने मिलके नहीं बनाए, प्राकर्टिक संग जितने भी हैं वो सबसे मिलके बनते हैं, जानव संग्य वेगा 120 करूलय लोगुषए मिलकर बनता है तो सारे लोगों के द्वारा बनता है इसलिए लोगों का होता है लोगों के लिए होता है और लोगों से होता है इसलिए सम्मिधान में बाइदा पीपल for the people of the people है सारी बातें आपको संग की सिम्नल मिलेंगी अगर किसी को संग का modern अध्यन करना हो तो उसको भाद गड़ राजे संग का सम्मिधान अध्यन करना चाहिए किसी को अगर धम के तो उसको विने पीटक करना चाहिए और किसी को अगर संग का धन करना हो तो संग में आना चाहिए संग में आकर देखे और comparison करे कि यहां संग्धन बाद में और संग बाद में क्या अंतर हैं क्या नहीं यहां पारवारिक रिस्ता होता है संग के अंदर जैसे भारत को हम कहते हैं कि पूरा भारत हमारा परिवार है वैसे ही समण संग में सारे समण हमारे परिवार है वैसे भिक्कु संग में सारा भिक्कु परिवार होता है वैसी पुराना सिस्टम था यहां किसी भी हलत में ऐसा नहीं होता कि भीड आई इवेंट किया कोई किसी को जानता नहीं मैदान में खटे हुए और चलेगे यहां बाकाइदा बहुत आराम आराम से काम होता है सभी संगों में और वो एक दूसरे को परिशित होते हैं और एक दूसरे को नाम से परिवार से जानते हैं एक दूसरे के काम आते हैं संगों के अंदर भिड नहीं आत उनका वेपक्षी आ गया या उनका पक्ष वाला आ गया उन्हें नहीं पता उन्हें सिर्फ हेड गिनना है उनको सर गिनना है इवेंट हो गया अपना काम पक्का हो गया ऐसा काम संग्ठन में होता है बाबा होगी जैजे होगी पर संग्ठन साल में एक या दो इवेंट करते है पर संग 355 दिन काम करते हैं संग्ठनों के काम सोवाजी के होते हैं बड़ी-बड़ी मंचें बड़ी-बड़ी माला दिखावा पैसा सेलिबरिटी सेलिबरिटी के नाम पर भीड इखटा करना खुग डोल धंगाले बजाना खुग परचार करना क्योंकि इवेंट है वन टाइम है पर संग्ठों के काम बहुत स्मूथली होते हैं उनको सेलिबरिटी के आफसकता नहीं होती उनको अपने लोगों को एखटा करने के लिए पहलवान की और पहलवाननी की आफसकता नहीं होती किसी बॉर्डी बिल्डर की आफसकता नहीं होती किसी नेता की आफसकता नहीं होती किसी प्रधान मंत्री को गाली देने वाले या किसी राष्ट अध्यक्स को गाली देने वाले या या किसी वेक्ति को गाली देने वाले या विरोध में बोलने वाले किसी celebrity जोतनी होती उनको वो लोग चाहिए जो जोड़ें और जोड़ने में यकिन लगते ये सारे संग होगी कहानी है सारे संग होगी जितने भी संग है दुनिया में वो सब इस तरह से काम करते हैं क्योंकि ये दुनिया का प्राचिन संग है ये संगबाद है तो संगबाद के अंदर पैसा नहीं लिया जाता पैसा नहीं खटा करता संग करी सुरू के संग से लेके जो संग हमारा संब्णों का था उसमें कहीं नहीं था कि कोई खजान चीए या कोई पैसा तब तो पैसा होता भी नहीं था अपनी अपनी रोटी लेके आते थे, अपना अपना पानी सब मिलके खाते थे और चले जाते थे भिख्कू संग के अंदर भी क्योंकि नियम था कि भिख्कू teacher है, कमाएगा नहीं और वो समाज के खाने पर रहेगा और समाज को उसके बदल्दे में पढ़ाएगा क्योंकि वो teacher है तो वो खाना भी limited लेगा, वो खाना लिल गयता था और खाना लेके जितना खाना कामाया उतना खाया 20% कम खाया बागी छोड़ दिया वही समढ़ संग का नियम है कि खाना अपना अपना लेकर आना है क्योंकि यह टीचर नहीं है भिकू नहीं है वो अलग बात है कि वो इंप्लिमेंट नहीं होती पर हर व्यक्ति की गरीमा का गारंटी समिधान में है पर समिधान की गारंटी तब ही है जब सब लोग मिलके अपने समिधानिक अधिकार लें क्योंकि समिधान आपको गरीमा देता है पर अधिकार लेनी की जिम्मेदारी आप अधिकार लें क्योंकि खाना आप साथ लेकर आएंगे तो छोलना ओपको पड़ेगा चवाना तो आपको पड़ेगा निगलना तो आपको पड़ेगा वैसी समीधान गारंटी देटा है पर लैनी आपको पड़ेगा और आपके घर भी आ सकती है अगर आप संग में खटे हो जाएं ये भी समिधान बोलता है तो यहाँ सबके सब लोग खाना अपना खाते हैं संग के अंदर अपने कराय से आते हैं अपने कराय से जाते हैं और हर व्यक्ति को अपनी बात रखने का अधिकार है पूरा अधिकार है मानी वही बात जाती है जो सही हो जो संग के हित में हो कोई व्यक्ति अगर अपने हित की बात करे और संग में रखे तो संग को समझ में आ जाता है कोई व्यक्ति किसी दूसरे के अहित की बात रखे तो भी संग को समझ में आ जाता है तो अहित अपने हित की बात या दूसरे के अहित की बात उसको संग पुटेक्ट करता है कि किसी का अहित ना हो सब के हित की बात होती है वो संग में तुरंच पास हो जाती है और अगर किसी के अहित की बात हो तो वो बात अठक जाती है ये सारे संगों में हैं और ये पालियमेंट में भी है ये सबसे बड़ा संग भारत गड़राजे संग है उसके अंदर भी है कि अगर भारत गड़राजे संग के वेलफेर की बात होगी तो मानी जाएगी और अगर भारत गड़राजे संग के वेलफेर की बात नहीं होगी तो ड दुनिया में एक सी है, संग के अंदर जब फायदा आता है, तो सब को मिलता है, भारत के अंदर को इसकी बनती है, फायदे की तो सब को बनती है, भिक्को सब को फायदा देते थे, वो नहीं देखते थे कि वमण है या समण है, पर समण का जो संग है, वो सब को फायदा देता ह क्योंकि वो अपने सुख के लिए, अपने विकास के लिए और अपनी सुरक्षा के लिए बनते हैं इसके हिसाब से संग का नियम और उत्ता उप्योग नहित होता है संगों के अंदर कभी भी विरोधी विचाधारा नहीं आती कभी नहीं आती. विरोधी विचारदहरा के लिए संगों में जगे नहीं होती, संथर में हो सकती है. इसलिए भारत गर्णाज्याइक संग यानि देश का जो संग है उसमें देश विरोधी विचारदहरा नहीं आ सकती. उसको देश ग्रोही बोलते हैं, उसकी सजा है वैसे ही भिक्कु संग के अंदर पाथी मोग के अंदर वहां भिक्कों के विरोध में या धम के विरोध में विचाधारा नहीं आ सकती क्योंकि उनका काम पढ़ाने का है धम को सिखाने का है और वैसे ही समणों के अंदर समण संग के विरोध की विचाधारा या धारा नहीं आसकती, तो उसको डिसोबे भी नहीं कर सकता. बुद्ध ने संग का नहीं थे सिद्धत थे तो उनोंने युदording लड़ने से संग की नियम को मना कर दिया, पनिसमेंट हुई और संग छोड़ना पड़ा, देश निकाला हो गया, साख के संका निकाला हो गया वैसे ही अगर कोई भारत का विरोधी होता है और विरोधी विचार धारम चलता है जो सम्विधान को मानता नहीं देता जो गॉर्मेंट को मानता नहीं देता जो गॉर्मेंट के चुने हुए निमायंदों को मानत नहीं देता उसको जेल हो जाती है उसको सजा हो जाती है मौत भी हो सकती है फांसी के सजा भी हो सकती है देश दुरों में वैसे ही समण संगों के अंदर भी होता था पुराना नियम है कि अगर घात करेंगे और समण संग के नियम को नहीं मानेंगे लेके आएंगे या जिक्र भी करेंगे या किसी को भड़काएंगे या किसी को नुक्सान करेंगे तो संग उसका दंड तै करता है यह सुन से चला आ हैं और एक आदेश पर चलते हैं सारे संग चाहे वमणों का है चाहे समणों का है पहला तो हमारा ही है पर नियम सब ने हमसे लिए है चाहे देश का संग है चाहे अमरीका का संग है चाहे रूस का संग है चाहे यूनाटेट नेसन का संग है कहीं का भी संग है एक विचारधारा होती है दूसरी होती नहीं इसलिए संगियों के अंदर संग के अंदर वही रुखता है वही चलता है जिसको संग के सारे नियम कुबूल है जो सारे नियमों को मानता है जिसको सारे नियमों में कोई संसे नहीं है संसे है तो पहले पूछ ल पहले पूछ ले पर अगर एक वार संग को सुकार कर लिया और एक वार संगी बन गया फिर नहीं चल सकती फिर बात नहीं होगी फिर प्रसर भी नहीं पूछ सकता यहां तो समढ़ संग में अलाव कर देते हैं कि पूछ ले भई क्योंकि अभी संग्ठन की आदत पड़ी हुई है इसलिए अपने समढ़ संगी भी कई बार पूछ डालते हैं भरी मिटिंग में उनको बता रखा है कि आपको अगर संग से है तो आप महिने में जो एक तारिक मिटिंग लगती है उसमें पूछ सकते हैं पर उनको ध्यान नहीं रहता क्योंकि संग्ठन की 70 साल की आदत है ज नियम बदलेगा जब संग चाहेगा जब संग बैठेगा दوبारा वहां पील होगी वहां आप सुन्वाई करो फिर जिरह करो फिर बताओ कि नियम क्यों खराब है कैसे है अगर संग को लगेगा पास हो गया तो नियम डाउन हो सकता है अधर बाइज जो एक बार पास हो गया सही है गलत ना खाता ना बही संग जो कैदे वो सही ये संगों के नियम होते हैं ध्यान रखना ना खाता ना बही और जो संग कैदे वो सही वही सही होता है जो संग कैता है क्योंकि संग अपने उद्देश के इनले काम करते हैं और उनका उद्देश है अपने लोगों का विका संग का विकास, संग का सुख और संग की सुरक्षा, इसकी मद्दनेजर नियार रखे मैं रहे हैं, किसी व्यक्ति को अगर लगे के इगो आ गया, एहम आ गया, वो बहुत बड़ा कारे करता है, वो बहुत बड़ा तोप है, तो संग से बड़ा कोई नहीं होता, संग सब्बो पर ही है संग सबसे उपर है कोई नेता होगा अपने घर का कोई अमीर होगा अपने घर का कोई जानकार होगा अपने घर का कोई कैसा भी व्यक्ति है वो अपने घर का होगा पर संग में आएगा तो संग के नियम मानने होंगे भारत में रहेगा तो भारत गर राज्ये संविध के नियम मानने पड़ेंगे अगर भारत की नागता ले रहा है और विदेशी भी आ रहा है तो विदेशी की जो नियम संविधान में वो मानने पड़ेंगे भिक्कू संग में रहेगा तो भिक्कू संग के नियम मानने पड़ेंगे अगर मुसलिम संग में रहेगा तो मुसलिम है प्रोसिस है पर जो एक बार हो गया हो गया वो नहीं बदलता पर यहां अभी बड़े आराम से काम चलता है धिलाई से काम चलता सकता है इसे नहीं चलता क्यों कि संग्ठनों में तो बड़ी बुरी स्थिती है संग्ठनों में को नियम यम तो मानता नहीं संग्ठनों में और गाजर privacy भालत राते हैं कोई बनाते हैं सोब बनाते हैं उसके बाद में कोई बनाते हैं को जीब खुद कोई कार खहिता है, कोई AC कहिता है, कोई कुलर कहिता है और संख्थनों से कोई परणाम तो आता नहीं है. इसलिए 10-20-30 साल वो संख्थन चलता है, उसके बाद में फिर वो विरोधी लोगों से उस संख्थन के नाम पे पैसे लिद देता रहता है और जब कहीं कुछ नहीं होता तो एस property को अपने बच्चों के नाम कर गयाया तो मर जाता है या अपनी आखों के सामने यही बेश देता है सभी संख्ड़नों की यह हलत है कुछ देर से और कुछ सवेर से कोई कतना भी यह कहे संग्ठनवाला के नहीं ऐसा नहीं है नहीं ऐसा नहीं है पर लाश्ट रियल्ट यही है सबका सबका अगर आपको यकीन नहों तो अभी कुछ एक साल पहले तक जो हमारे बाम सेफ के जो साथी थे मेसराम साथे मेसराम वाले वो ऐसा ऐसा दम भठते थे के पूछो मत उनके पर संग्ठनों में तो प्रंप्राई पैसा एकटा करने की है, क्योंकि संग्ठन तो जीते ही चंदे के लिए है, जमीन के लिए जीते हैं, पोजिशन अपद के लिए जीते हैं, पैसे के लिए जीते हैं, इसलिए वहाँ तो जायज है, वहाँ तो कर सकते हैं, इसलिए संग्ठ का आज इवन प्रेश्डेंट फाउंडर प्रेश्डेंट आज इवन तो रेश्टी नाम हो जाती है संग्ठंगी आप कितना ही काम करो कुछ भी काम करो आपका काम सारा का सारा उसी के खाते में जाता है जिसने रेश्टी करी है वो संग के खाते में आपके खाते में लोगों तो कहा है ओंडों के संघ काूंड होते क्हें संग हो और विक्तिंगी नहीं नहीं सकता कभी है इसलिए संग सभी का होता है जिन लोगों के लिए संग काम करता है जिन का होता है जैसे संब्डों का संग संब्डों के लिए और जैसे वंडों का संग वंडों के लिए जैसे भिक्वों का संग भिक्वों के लिए जैसे भिक्वनियों का संग वो पहले से ही है कोई संग कोई विक्ति संग बना नहीं सकता बुद्ध ने भी पुराने संग की परंपरा लेके कुछ नियम लेके भिक्कू संग बनाए हैं उन्हें कोई खोला उला नहीं उनको पहले से पता था कि संग कैसे काम करता है इसलिए जब वो उनको ज्यान प्राप होाद होंगों पराफ्ट होने के बाद धूर्य साथी थे उनके पास गए तो वहां उन्होंने कोई प्रस्ताब नहीं रखा कि मैं संग बनाता हूं बस बोई खटे हो गया और संगmar गया क्योंगों से जानते थे पहले से संगी थे इसलिए वो पांचों भी संगी थे तो संगी पावर को जानते थे और पहले भी संग में रहते थे वो जब बुद्ध को ग्यान प्राप्त नहीं था तो तब भी वो छे के छे संग में रहते थे साथ-साथ ही रहते थे इसलिए पंजीकर नहीं होते संग के आदेश को कोई टाल नहीं शक्ता संग अदिसे सब से उ three Soul ने जो आदेश पैले कर लो घे जो आदेष्व कोई ताल नहीं सकता पर टालने का तरीका है चैru को दोबारा फिर वही परउचेशर में जाना पड़ेगा लोगों के पास जाना पड़ेगा फिर वहाँ बैठेगी सवा, फिर अपना मत त्यार करो, फिर बात बन सकती है, पर उससे पहले नहीं, यानि संग का आदेश सब्वो परी होता है, पर संग अपने आदेश को बदल भी सकता, क्योंकि उसी का आदेश है, और वो आदेश को बदल सकता है, जब चाहे जब, क्योंकि संग का आ पारी है वम्रों ने हमसे सीखा है उनका खून में उनके जीन में नहीं है उनके खून में और जीन में व्यक्तिवाद है व्यक्तिवाद है और कॉर्परेट सेक्शन है यानि के पैसावाद है जिसको कहते हैं कि पूझी बाद उनके खून में पूझी बाद है उनके खून में जो संग वाद होता है, उसके अंदर परिवार वाद, परिवार वाद का मतलब है कि परिवार संग में रहता है, उनके अंदर भायचारा वाद होता है, उसके अंदर एक दूसरे की मदद वाद होता है, पर संग्ठनों के अंदर माधाल होती है, एक दूसरे का कतल करने की योज रहेगा परिवार आपस में सभी नहीं होती है वो परिवारबाद नहीं है हमारे यहां तो परिवारबाद है कि सारे परिवार साथ साथ रहते हैं उनके यहां परिवारबाद उल्टा है कि मेरा परिवार ही इसका मालिक रहेगा वहां जितनी भी बाते होती है वो व्यक्ति को प्रधान और विक्ति को ऊपर उठाने के लिए होती हैं पर संग के अंदर जित्ती बाते भी होती हैं वो संगों को ऊपर उठाने के लिए होती हैं इसलिए संगों के अंदर कहा जाता है संग का आदेश है और संग्ठनों के अंदर कहा जाता है प्रधान जी का आदेश है अध संगों के परिणाम पर्मानेंट रहते हैं संगों के जो रिजल्ट हैं वो बहुत लंबे चलते हैं जब तक संग चलते हैं जब तक उनको परिणाम मिलता है संगों के परिणाम सबको बढ़ते हैं संगों के जो परिणाम आते हैं बहुत सॉलिड होते हैं टिकने वाले होते हैं पर संग्ठनों के जो परिणाम आते हैं वो उतले पुतले आते हैं कभी कभी आते हैं वाईचांस आते हैं और बहुत सोड टाइम के लिए आते हैं थोड़े बहुत समय के लिए फिर चले गए इसलिए पिछले पिछतर साल में जो हम संग्ठनों पर काम कर रहे हैं परिणाम न लेकाए इन संग्ठनों के रहने से संग्ठनवाद की वैसे वो चले गए पर संग्ठन के लोग या संग्ठनवाद वाली लोग कभी बैठके जिक्र नहीं करते कि उनकी सिस्टम में क्या कमी है कभी इस बात का जिक्र नहीं करते कि जब बावासाव अम्बेटकर ने हमको संग आधारित समिधान दिया है, तो हम संग आधारित समिधान अपने लोगों में क्यों नहीं लागू करते हैं, जब बावा साब अमिट्र ने साफ साब कहा है, कि आपको झाय मैंर्गा उनुद करने यान। तो फिर क्यों अलग-लग रहते हैं? उसको कैसे लोगों को बताओगे, कैसे निघाऊँची करके बताओगे, जब इस्टेश से कहोगे कि सब को इखटा रहना है, तो क्या आपनी तरफ नहीं देखोगे, कि जिस मन्च से बोल ले हो, ऐसी मन्चे हजारों काम कर रही हैं, चाहे वो धम की मन्च से बोलोगे, तो धम सामाजी की संख्धन है चाए वो سरकारी करमचारी ओगंग नेताओं की मन्द से बोलोगी तो कितने सारे सारे करमचारी की मन्द हैं तो सरम नए आएगी यह बोलते हुए कि बावास साबने कहा है और्गनाइज या Сिर्फ संक्ठारबाद के लिए कैसे यस कर देगा वो कैसे कहेगा कि आप संक्ठारबाद में अलग-लग रहना अगर भारतीय बहुत महासमा में जितने लोग हैं अगर बावा साप के सामने उन्होंने तोड़के इसके टुकड़े किये हुए तो क्या कहते हैं बावा साप किस-किस की पिटाई करते तो बावा साब अगर नहीं है तो बावा साब का काम कर दो भाई बावा साब ने कम बना किया है अगर जान बचाने तो इखटा होना तो पड़ेगा तो कुछ काम आपको भी करना चाहिए कुछ काम सब को भी करना चाहिए पर पिटाई का मतलब यह नहीं कि क्यों आए वो ये बात बिल्कु ठीक है क्योंकि वो जो मानते हैं वो ये कहते हैं कि ये कुछ लोग का संग है इसको समढ़ से नहीं मानते हैं कि जानते नहीं पचानते नहीं पर इसका जगड़ा नहीं तो उनको कहना भाई तुम सारे खटे हो जाओ ये संगी वहीं आ है कि जहां सारी लोग नियमों पे चलेंगे वह भी संग है तुम इन मूल निवासी संग थोड़ी हो जाता है मूल निवासी संग में अगर संग लगाया है तो संग का धाचा होना चाहिए संग का नियम पास होना चाहिए सब लोगों को पावर मिली चाहिए सब बरावर होने चाहिए पैसा लेना बंद होना चाहिए मंच माला खतम होनी चाहिए व पपëlकिल करा आओ तो फिर कायगा मूल्लेबासी संग है, फिर तो संग ठन है, तो देखना हो तो जो पराना रूबरूस का संगता उसको देखो, USSR और संग को देखना हो तो भारत गड़राजय संग के समधान से देखो और संग को देखना हो तो भिकों के संग से देखो और कहीं और भी पास देखना हो तो समण संग से देखो तब देखना चाहिए, तब आपको संगवाद में और संगभाद में अंतर समझ में आएगा इसलिए हमें सारा काम संगभाद के लिए करना है और संगभाद के नियम बहुत सिंपल है जो यहां प्रक्टिस होते है बहुत सारे लोग हैं जो अभी नहीं समझ रहे हैं पर उनको समझाना पड़ेगा कि संग और संग्ठन में बहुत सारे अंतर हैं। समझान गंत के अंदर ये सारे के सारे जितने भी अंतर हैं वो बताएगा हैं और बाकी अंतर आप खुद भी देख सकते हो जब आप प्रेक्टिस करोगे जब आप बैठोगे कि ये कैसा होता है कैसा नहीं होता है। खुश रहते हैं उनके सारे अधिकार बचे रहते हैं पर संग्ठन के लोग हम ऐसा दुखी रहते हैं क्योंकि संग के लोग आपस में एक दूसरे को कॉपरेट करते हैं और संग्ठन के लोग आपस में एक दूसरे के सत्रू होते हैं ये प्राकरतिक नियम हैं अगर चार दुकान लोहा बेचेंगी और एक ग्रहक आएगा तो चार दुकान दार क्या चाहेंगे यह ग्रहक मेरे पास आजाए और लोहा हमसे ख़ज़े तो हमें फायदा होगा वैसे ही संग्ठन होते हैं 29 लाग संग्ठन खुले हुए हैं ग्रहक तो वही हैं जो लोग हैं वही उनके ग्रहक हैं वोई चंदा देते हैं वोई सपूर करते हैं तो हर एक संघनवाला जैसे धंका संघनवाला है तो भिक्कू चाहता है मेरे पास आ जाए जो डोग वोग रही हो है जो सांग्ठन वाले हैं वोच्छा तो उन्होंने अलगरे दुकान खोली होई है तो उनमें होता है पर संग तो दुका नहीं ही नी, संग तो घर है और घर में कुछ बेचा जाता नहीं, इसलिए संगों में इस तरह एके जगड़े नहीं होतें, सब को सेल्टर मिलती है, संग تو पूरे सोसाइटी की, पूरी समाज की, कूरे समलों की मा है और मा अपने किसी बच्चे को मना नहीं करती तो संग्ठनवालों को भी मना नहीं है वैस संग्ठनवालों जब तुम्हें होस आए आजाना होस ना आए तो भी तुम्हाली दरवाजे कुलें क्योंकि संग में कोई दरवाजा होता है नहीं संग तो खुला ह आओ फिर जाओ फिर तिवार आओ फिर जाओ जाओगे आओगे जाओगे आओगे संग में नियम है पर आना संग में पड़ेगा आना मां के पास ही पड़ेगा यही मां है यही बाप है यही बचाएगा इसने ही पहले बचाए था और अभी भी यह बचाएगा इसलिए चौथ नियम जो हमारा संग बाद का है वो बहुत करांती कारी नियम है अभी लोगों को समझ में नहीं आरा पर जल्दी ही जब ये लोगों को समझ में आ जाएगा तब तक हो सकता है साथ देर हो जाए हो सकता है जल्दी भी हो जाए पर जितने हमारे संगी हैं अगर वो समझ गए हैं संगंग नमामी, संगंग नमामी, संगंग नमामी, जैभीम नवुद्धर.